प्यारे बच्चों बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल जिसका नाम Sciences के लिए प्यारे बच्चों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फिर से Class 10th की Math की Classes जो NCRT से हम लोग पढ़ रहे थे हम लोग Maths की Class में पिछले Class में हम लोग पढ़ रहे थे Exercise 4.1 का Solution यानि की द्विघाच समिकरन Class 10th चलिए आगे हम लोग प्यारे बच्चों पढ़ते हैं Exercise 4.2 का Exercise 4.2 को सिखने के लिए Exercise 4.2 प्यारे बच्चों आपसे तभी बन पाएगा जब हम उसके पीछे उसके पहले कुछ theory देकर कुछ examples देकर आपको समझाने का प्रयास करो या फिर आप उसके पहले समझ सको उस बात को तभी आपको 4.2 में कोई problem नहीं होगा यह बिल्कुल guarantee है तो आप अच्छे से समझेंगे तभी आप 4.2 को अच्छे से तरीके से समझ पाएगे चलिए स्टार्ट करते हैं Class 10 की Math Classes की Exercise 4.2 का theory तो अगर यू बोले तो किसी भी exercise जब भी हम सुरू करते हैं कोई भी exercise सुरू करते हैं तो उसके पहले हम आपको उन चीजों को समझाएंगे जो exercise में करने के लिए आपको मिलेगा तो चलिए आप उसको समझिए कि हम लोग 4.2 के पहले theory में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं प्यारे बच्चों अब हम लोग को 4.2 में जो question मिलने वाला है उसमें एक खास बिधी का नाम है जिसका नाम है गुननखंड बिधी जहां प्यारे बच्चों आप लोग 8th क्लास 9th क्लास में पढ़े होंगे कि कोई भी समिकर्ण को गुननखंड कैसे किया जाता है तो यहां आज आप लोगा वही testing होने वाला है तो इसका जो नाम है वो नाम यह है गुननखंड बिधी द्वारा तो गुननखंड बिधी द्वारा द्विघहात समीकर्न का हल द्विघहात समीकर्न का हल फ्यारे बचों आप जड़ा बढ़िया से समझेगा जैसे कि यह जो चैप्टर हम लोग अभी पढ़ रहे हैं द्विघात समिकरन तो इकस्तवसाइस 4.1 में आपको यहां तक के कोशन बोल रहा है कि आप पहचानों के कौन द्विघात समिकरन है तो उसमें तो हम लोग talented हो गए द्विघात समिकरन पहचान बहुआजी है क्योंकि द्विघात समिकरन वही होता है जिसका X के power यः Y के power या T के power घात कितना हो ज्यादा से ज्यादा 2 हो तो उसको हम लोग द्विघात समिकरन कहते हैं लेकित अब जो हम लोग इस टाइम पे सिख रहे हैं, ये टाइम ओ है जहां पे दिविघात समिकरन को हल कैसे किया जाता है, यहां पे हम लोग ये चीज को सिखने वाले हैं, प्यारे बच्चे आप ये समझे कि गुनन खंड भी थी ये क्या है, तो इसको हम फिलाल भी बताने बक्र पाले हैं, और इसका हल का मतलब होता है कि उसका मान निकालो, यानि कि कोई भी दिविघात समिकरन रहेगा प्यारे बच्चे, अब आपको उसको बोलेगा कि इसका हल निकालो, हल निकालना है, ज़र आप समझेगा मान लिया कि एक द्विघात समिकरन जो होता है द्विघात समिकरन को हम क्या मान लिये प्यार बच्चे द्विघात समिकरन को मान लिये AX square पलस BX पलस C बराबर 0 आपको ये बात देखकर पता चल जाएगा कि ये द्विघात समीकरन का समान्य समीकरन है जेनरल है जहांपे A, B, C का मान कुछ भी रह सकता है वो द्विघात समीकरन ही कहलाईगा क्योंकि पावर कितना है? 2 है अब गुरुन खंड भी धी द्वारा इसका हल का मतलब क्या है? प्यारों बच्चों हल का मतलब यह हुआ कि X के जगह पे कौन सा ऐसा मान रख दिया जाए कि सब को हल करने पर 0 आ जाए समझ रहें बातों को? हल का मतलब यही हुआ कि X अगर ये समीकरन X में है तो हमें X का मान ऐसा ढूढ़ना है जिसको यहां पे रखने पर कितना आ जा भेलू? 0 आ जाए तो उसी को बूलते हैं हल समीकरनों का हल जरा अगर ऐसे सवाल रहेगा 2X अस्क्वार माइनस 2X पलर बराबर 0 ठीक है? 2X अस्क्वार माइनस 2X बराबर कितना प्यार बच्चों? 0 0 अगर यह क्या है प्यार बच्चों? ध्विधात समीकरन है अब कोई बोल दिया कि इसको आप हल करो तो हल का मतलब प्यार बच्चों आपको X का मान ऐसा सोचना है ऐसा धूंदना है ऐसा ग्यात करना है कि X के जगा पर वो सोचा वह बाद वो ढूंदा वह बाद आप रख देंगे तो RHS में उत्रामान आ जाएगा तो जरा हम अभी हम बोलेंगे कि X बराबर 1 कोई बोले है कि इसका हल निकालो तो आप बोले है कि X बराबर 1 मेरा हल का आंशर है X बराबर 1 तो 1 का स्क्वार तो 1 होता है और 1 को 2 से गोना करेंगे तो 2 मैं इसे 2 गया कि बचिया 0 जिरो आ गया जब अगर आ जाता है प्यारे बच्चे तो हम यहाँ बोल देते हैं कि वो क्या है हल है यानि कि X का ऐसा मान ढूंडना है जो बराबर के बाद जो है वह आना चाहिए अच्छा अब जड़ा बात करते हैं कि हल का तो बसल्ब समझ गया है कि X का मान ढूंडना है अब जड़ा X का मान ढूंडना है तो इसी को हम लोग मूल भी बोलते हैं यानि कि हल का ग्यात करना या फिर मूल ग्याद करना दोनों का मतलब प्यारे बच्चों वही है खल कोई बोलेगा कि द्विधात समय करन का मूल ग्याद करो मूल तो अक्सर हम लोग साइंस के सब्जेक्ट में मूल का मतलब समझ जाते हैं पेड़ पोधों की जड़ तो जड़ गया तो नहीं करना है यहां पर कोई पेड़ पोधा यहां नहीं है न यहां डाली है न पत्ती है यहां पर हमको करना है खल को ही बोला जाता है मूल ठीक है तो जहां कहीं भी बोलेगा मूल तो सबज़गा है कि हमको एक्स क्यामान निकलना है प्यारे बच्चे एक और चीज आपको ध्यान देना है अगर कोई द्विघात समिकरन है तो उसका एक्स का जो हल निकल के आएगा प्यारे बच्चो उसका दूठ वांसर आएगा देखिए अब बहुत बड़ा बोल सकते हैं कि नेचुरल है अब नेचुरल क्या है बहुत आपको मज़ा आने वाला चीज है कि अगर द्विघात समिकरन रहेगा प्यारे बच्चो तो उसका एक्स का आंसर दोठ हो आता है अगर मेरा ये द्रिघात रहता द्रिघात का एक्जाम्पल क्या है अगर द्रिघात समिकरन रहेगा तो उसका हल दिकल के कई गवाएगा तीन हुआएगा तो यहां पर हमको सिर्फ चैप्टर ही बना है द्रिघात समिकरन तो द्रिघात का बात हम लोग नहीं करेंगे तो हम लोग एक और चीज पे आने वाले हैं जो कि सबसे important है वो द्विघात समिकरन के मूल या फिर हल तो प्यारे बचो द्विघात समिकरन के हल कितने हो सकते हैं? हर case में दूगो इसका मान निकलता है यानि कि कोई भी द्विघात समिकरन रहे X का मान कैगो निकलेगा? दूगो निकलेगा अगर 3 घात रहे तो X का मान कैगो? तीन गो अगर 4 घात रहे तो X का मान 4 गो निकलेगा यानि कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा पावर रहता है या फिर जितना ज़्यादा से ज़्यादा घात रहता है प्यारे बचो उसका आंसर उतना गो आता है तो यहां पे हम लोग द्विघात समिकरन पढ़ रहे हैं इसका मतलब है कि हर द्विघात समिकरन का जो मूल होता है जो हल होता है जो आंसर आता है वो कितना वो आएगा? दूग आएगा हर एक कोशन का कोशन एगो रहेगा वो कर आंसर दूग वो आएगा क्यों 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 क्य जुच सेाल 30 सब्सक्राइब तो एक अलफ़जास है और दूसरा नाम बीटा है बीटा को दिखाते हैं अच्छा से पहले एक लंबार खीच रहा है ऑप ठोड़ा सा छोड़के यह रिँड गी जिता है कैसे कौने हैं तो यह більक इसको आव तनी साइसे खिच दना है इसको आव बढ़ा देना है ठीक यह हो गया तुमको अलफा जिसको नहीं दिखने आएगा ए दिखना और उपरे और नीचे खिच दना ही हो गया अलफा तुमको तो याद रहें कि द्विधात समिखरन के लिए कितने मूल होते हैं दो मूल होते हैं दू को हल होता है एक को अलफा से सुचित करते हैं और एक को बीटा से सुचित करते हैं ठीक है अब जरा यहां तक तो समझ गया कि द्विधात समिखरन का हल और मूल के मतलब कुंची है अब जरा इससे पहले समझते हैं कि यह गुनन खंड बीदी क्या है गुनन खं कैसे करना है जरा इसको समझने के लिए हम लोग कुछ एक्जामपल पर आते हैं चलिए कुछ एक्जामपल लेते हैं तब हम लोग को समझने आगा अगर आप इन चीजों को लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं अगर नहीं लिखना चाहते हैं समझ गया है तो अच्छी बात ह तोर्दे अभी हम एक question लेने वाले हैं पहला question देखने दीजिए क्या है question question इस तरीके का है 6x square minus x minus 2 बराबर 0 6x square minus x minus 2 बराबर 0 पहले बच्चों यह बोल रहा है कि क्या द्विघात समिकरन है तो आप बोलेंगे कि हाँ सर है क्योंकि power कितना है दो तो द्विघात समिकरन अब इस द्विघात समिकरन को देखने से आपको क्या पता चलता है कि इसका करव आंसर आएगा हल करें का मतलब हुआ कि X का मान निकाले अब X का मान कर गों निकलेगा वह आपको सोचना है क्योंकि पावर दूग है तो दूग आणसर आएगा X का अगर दूगों नहीं आ रहा है तो है एक गों आ रहा है तो गल्ती है बुड़ा आदमी है तुमको दूगों आंसर करना है ठेक है तो 6 x square minus x minus 2 बड़ाबर 0 प्यारे बच्चों आप गुननखंड सीखे होंगे पहले कि कोई भी समिकरन का गुननखंड कैसे करता है तो गुननखंड करने के लिए आपको दिमाग लगाना होता है कि x square के बगल में कितना है? 6 और बीना x वाला कौन है? 2 तो 6 और 2 को गुना करो तो 6 दूनी के 12 समझना रहा है इक गुननखंड जो बच्चों को गुननखंड नहीं आता है करने आप अच्छा से देखे, अच्छा से सीखे ताकि यहां पर गुननखंड का बहुत उप्योग है हाँ, x square वाला का बगल वाला देखना है इसको नहीं, x वाला का बिल्कुल छुपा लना है इसको धंग देना है, भेज देना है, दिली देना है एक सस्क्वार के बगल वाला छौ है और बिना एक स्वाला कौन है, दू है तो इसको गुरा कर देना है, छौदू नीक है, बारा अब बारा को आपको भाग लगाना है इसको तो सबसे पहले कितना में लगाएंगे, दू छक, बारा दूती आई, छो, अब तुम्हें लगेगा अब आपको यहां से सोचना है कि कौन सा ऐसा काम करेंगे इत्तिनों में कि जोडने घटाने से कितना आना चाहिए तो जोडने घटाने से बीच वाला कितना है, माइनस एक सना तो यहां पे माइनस एकस नहीं है, एकस के बगल वाला देखिए तो एक छुपा हुआ है, यानि कि माइनस एक आना चाहिए जोडने और घटाने से, तो देखिए दूत, अब दूती आई, छो छो में से दू गया, चार, नहीं लिख सकते हैं यानि कि इसमें से आपको कोई दू ठो पकड़ना है, और गुना करना है तिन दूना का छो, छो में से दू घटाएंगे तो चार, और छो में दू गोड जोड़ेंगे तो आज इसलिए छो और दू पर हमों लों मामला फ्रीद नहीं हो रहा है अब चलते हैं, दू दूना का चार, और चार में तिन जोड़ेंगे, तो चार तिन केतना होता है, हमको कितना लाना है, माइनस एक लाना है तो माइनस एक लाने के लिए चार को माइनस कर दीजी और पलस्तिन कर दीजी तो कितना आ जाएगा माइनस एक आ जाएगा यानि कि प्यारे बच्चों आपको जो गुनन खंड तोड़ना है इसमें से ऐसा जोड़ा पकड़ना है जिसको जोड़ने घंटाने से बिच वाला है बिच वाला कितना आया माइनस एक यानि कि गुनन खंड करना है हम लोग 9th क्लास में ही सिख चुके हैं कि कैसे गुनन खंड करते हैं तो इसका जो गुनन खंड आएगा वो कितना कितना पर तूटेगा तो माइनस 4 और 3 लिपे तो चलिए 6x स्क्वार इसको लिख सकते हैं x लगा कर लिखना है 3x माइनस 4x और माइनस 2 बराबर 0 यानि कि बात वही है बसरते हमको तोड़ने आना चाहिए कि कितना कितना पर तोड़ेंगे कि हम लोगों को बुणनखंड हो जाएगा तो बुणनखंड आप नहीं सिखेंगे तो आप उसको फिर से सिखने का परयास किजे आप परयास किजेगा तभी आपको आएगा क्योंकि 9th क्लास में बुणनखंड से हम लोग का chapter भरा हुआ पड़ा था और हम लोग बहुत सारे गुनान खंड करते थे तो यहां पर गुनान खंड हो गया गुनान खंड के बाद प्यारे बच्चों यहां और यहां चीजों को देखे कि क्या common हो रहा है तो यहां से तीन जो है आगे common हो रहा है एकस भी दोनों में है तो आप 3x को common कर लिजे तो 3x को common किजिएगा तो यहां पर क्या बचेगा 3, 2, 6 और x square है तो यहां एक ही गोना x है तो एक वाउट एकस देदिये तो x square हो गया यहां पर 3x को जब आप common कर लिए तो यहां पर एक बच गया और फिर 2x प्लस 1 और 3x आगया अब जो चीज यहां ब्रैकेट में बचता है प्यारे शात्रों आप उसी को लिख दिजे 2x प्लस 1 सेम चीज अब बताइए कि यहां पर जब 2x है तो हमको लाना कोची है माइनस 4x तो माइनस 2 से गोना करेंगे तब एना माइनस 4x आएगा यानि कि एक बार जो कॉमन लिया जाता है जो ब्रैकेट में आता है उसी को दुबारा लिख देते हैं थोड़ा सा जबवा छोड़के ऐसे जो यहां आता है उसी को लिख देते हैं अब इसके बाद आप सोचिए कि माइनस 4x कब आएगा जब माइनस दू से अपने तरफ से ही सोचना है ये माइनस दू कहां से आया अपने तरफ से सोचना है कि किससे गुना करें कि यहाँ पर माइनस फोर एक्स बन जाए तो यहाँ माइनस टू से गुना कर दिये तो माइनस फोर एक्स बन गया और माइनस 2 को माइनस प्लस माइनस और 2 वंजा 2 इकवर्ल टू कितना? 0 पैयरे बच्चों, गुनन खंड में हम लोग सिखे हुए हैं कि जो दोनों सेम सेम हैं उसको एक सतरफ लिखते हैं और 3x और 2 को एक साथ लिखते हैं 3x माइनस 2 और ये वाला ये वाला को एक साथ लिखेंगे तो 2x प्लस 1 बराबर 0 इतना चीज करना है पैयरे बच्चों यारे कि गुनन खंड नामे है कि जो हल हम लोगों को करना है द्विघात समिकरन का वो कौन सा बिधी से करना है? उस बिधी का नाम है गुनन खंड बिधी आपको गुनन खंड आना चाहिए अगर नहीं आ रहा है तो आप सिखने का परियास किजिए ठीक है? चलिए अब इसके बाद जो काम करना है प्यारे बच्चों यहाँ पे आपको जो गुनन खंड हो के दू को पार्ट में मिला एक ब्रैकेट में यहाँ और एक ब्रैकेट में यहाँ और बराबर में 0 तो इसको हम लोग दो पार्ट में बाटते हैं इसके बाद जो काम करेंगे उसके नीचे एक रेखा किचेंगे ऐसे यह जो हम काम करना है वो आपको इसके नीचे करना है एक बार इधर लिखना है 3x-2 बराबर 0 यानि ए वो इतना के बराबर 0 लिखना है और right side में 2x plus 1 बराबर 0 लिखना है यानि कि यहां के बाद से आपको नीचे काम करना है जोकि मेरे पास जगा रही है इसलिए हम यही वाला बात को उपर से बता रहें फिर से तो 3x-2 और 2x plus 1 बराबर कितना है? 0 अब जो पहले वाला जो गुनान खंड है उसके बराबर भी 0 लिखेंगे और जो दूसरा वाला जो गुनान खंड है उसके बराबर भी 0 रत दिये अब 0 रखने के बाद आपको x का मान निकालना है तो यहाँ से आपको पता है x का मान निकालने के लिए क्या करेंगे? यह माइनस में है उधर जाएगा तो पलस में 2 होगा इसलिए x का मान क्या होगा यहां तिन गुना में है ना तो यहां पर चला जाएगा भागा में तो x का मान कितना आ गया दो बटे में 3 चली अब इसको से भी मान निकाले है 2x यह पलस में है उधर जाएगा तो माइनस में इसलिए x का मान कितना हो गया माइनस एक बटे दू तो प्यारे छात्रों अभी हम लोग यही चीज तो बता रहे थें कि द्विघात समयकरण एक ऐसा समयकरण है जिसका दू गो मूल आता है दू गो हल आता है दू गो मान निकलता है देखे, सवाल था द्विघात समयकरण का अब x का मान ये गो 2 by 3 आया और ये गो minus 1 by 3 वो लिया तो हम यहाँ लिखेंगे कि अतर जो सवाल था, सवाल क्या था? 6x square minus x minus 2 का हल कितना कितना है? तो 1 गुवाया 2 बटा 3 तथा 1 गुवाया minus 1 बटा 2 है हल कितना कितना है? 2 बटा 3 और minus 1 बटा 2 अब प्यारे बच्चों, बराबर 0 ये छूड़िया था अगर आप x के जगा पे एक बार 2 बटा 3 रखियेगा जहां जहां x है यानि कि अगर आपको चेक करना होगा कि हमर निकालल सही है कि नहीं एक बार और हालनकि यहाँ पे चेक नहीं करना है आप घर पे रफ को भी में ये काम कर सकते हैं कि ये मेरा जो आया हुआ हल है ये सही है कि गलत है आप इसको चेक करने के लिए एक बार x के मान जो है 2 बटा 3 रखियेगा LHS में solve किजिएगा 2 बटा 3 जहां जहां x होगा वह automatic 0 आजाएगा और minus 1 बटा 2 भी रख के चेक किजिएगा वहाँ पे भी आपको 0 आजाएगा तो ये चेक आप खुद से भी कर सकता है रख में हालांकि जब हल बोलेगा तो वहाँ पे चेक चाक कुछ नहीं करना है चलिए तो आगे हम लोग एक और कोश्चन देते हैं और उसको फिर समझते हैं अगले कोश्चन की तरह बढ़ते हैं अगला कोश्चन कुछ इस तरीके से है 3x square minus 2 root x 3x square minus 2 root 6 x परवचिक और हम एक जांपल में कोश्चन देए हुए है और इसको समझना है यह बहुत बढ़िया कोश्चन है कि आखिर इसको गुनम खंड देखे में प्राब्लम है ना कि जो लोग दसवा में आ गया हैं उनको नवा का कॉंसेप्ट अच्छा से पता नहीं है उनको गुनम खंड तोड़े नहीं आ रहा है अब वो बचवा के का कर जा है जगा गुनम खंड पता नहीं है भाई तेरा गुनम खंड में प्राब्लम है दसवा क्लास में प्राब्लम नहीं है दसवा क्लास बहुत आसान है तो तुम गुननखंड पहले सीख लो अच्छे से तब तुमको यह चाप्टर बहुत बढ़ी हैसा समझना आएगा चलो फिर भी गुननखंड नहीं आता है आप सिखोगे सिखने का परयास करोगे तो जरूर सिखोगे अगर नहीं सिखने का परयास करोगे कभी जिंदगी में एशीख होगे फिर से सलो सिखाते हैं गुननखंड करने के लिए हम क्या बोले प्यार बच्छां एक सब्सक्वार के बगल में तीन है और यहां क्या है दू है तो तीन और दू के तुमको जी करेगा गुना करेगा तो थ्री टूजा कितना होता है शिक्स होता है थ्री चाहिए कित्रा जोडने घटाने पर टू रूट शिक्स आगा चाहिए ठीक है तो अब इसको जरा अच्छे से समझते हैं थ्री आउट टू को इस तरीके से आपको करना है काम कि थ्री टूजा कितना हुआ शिक्स अब शिक्स को आप भागा लगाए तू थ्री जा शिक्स ठ बहुत अच्छा पूश्चन है और बहुत अच्छे अच्छे बच्चे भी इसने त्वस जाते हैं जरा समझेगा आप रूट वाले प्रॉब्लम है अब आपका ही प्रॉब्लम है कि सर एक दिक्कत तो लग रहा है हम बोले कि क्या बचवा कातुम को दिक्कत है तो सर दू औ तो तीन को सर जोड़ेंगे तो पाच अब दू में से तीन को घटाएंगे तो माइनस एक ना तो तीन में से दू के घटा भी तो एक अब यतना ही चीज आ रहा है हमरा बीच में तो लाना है तूरूट एक्स यानि कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि यहां पर तो हमको और टू रूट एक्स लाना है प्यारे बच्चों आप मैथ पढ़ रहे हैं नों की कोई SST या हिंदी की सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं कि आप एक बार जो पढ़ लिया आप उसको याद कर लो समझ लो तो मामला खत्र नहीं मैथ है दिमाग आपको लगाना पड़ेगा यानि कि क्या ऐसा करने से अब तो आप फेल हो जा रहे हैं नहीं हो पा रहा है ना आपको पारा एक तू रूट सिक्स और होता है यहां पर सिक्स त्यारे में बच्छे जड़ा अच्छा से समझे कि किसी भी चीज जो है कोई भी संख्या है अगर उसको उतना रूट से गुना कराते हैं जैसे माल लिया कि चार है तो इस चार को हम लिख सकते हैं रूट चार गुने रूट चार ठीक है पाँच को भी लिख सकते हैं रूट पाँच गूने हैं रूट पाँच उसी तरीके से कभी आप अगर ऐसा न टूट पाए ब्यार वच्चू तो आप यहां पे यह दिमाग लगाए कि छोव को जब तोड़ना होगा छोव को जब तोड़ना होगा तो हम ऐसा भी तोड़ सकते हैं रूट छोओ को रूट छोओ बार में समझ रहे हैं बात को अब आपको समझ में आ गया ऐसा क्यों तोड़ रहे हैं क्योंकि हमको ऐसा ही तोड़ने से बीच में आ रहा है 2 रूट 6 पैरे वच्चो ऐसे लिख सकते हैं 3x² और माइनस x मिलके माइनस 2x हो जाता है तो यहां रूट 6 और रूट 6 का है वो दूपो इसी के वज़ए से आपको ये कशब नहीं खाना है कि हमेसा वैसा ही कुछ करना है यानि आपको अपना दिमाग लगाना है कि कितना में तोड़ा जाए बीच वाला को कितना में तोड़ा जाए बीच वाला को ताकि हमें क्या आजाए तो हमें मिल जाए ओ जोड़ने खंट आने से उतना मिल जाए तो ये इसको तोड़ दिये माइनस रूट 6 6 माइनस रूट 6 6 और यहां हो भी आप पलस 2 बराबर 0 अब पैर बच़ो को आप यहां पे रिखिए तो यहां पे आपको दिख रहा है कि here यह क्या कामल क wagon लिखसकते हैं तो यहां फ्री को जैसे भी बताएं 3 कौन का लिख लिख सकते हैं रूट 3 गुना root 3 गुना x square फिर minus 6 को भी तो तोड़ सकते हैं 3 दूना का तो इसको भी 2 पार्ट में लिखें root 3 गुना root 2 root 3 और root 2 मिलके root 6 बन गया और x minus इसको भी वैसा ही लिखें root 3 गुना root 2 गुना x plus 2 2 को भी वैसा ही लिखें 2 को कैसा? root 2 गुना root 2 बराबर कितना? प्यारे बच्चो जीरो देखी ये ऐसा maths है ताकि आपको अलग-अलग situation में अलग-अलग कुछ सिखने का मौका देता है आप बूले कि सरा या वहाँ पे 2 था थोर था तो वहाँ पे तोड़े नहीं थे रूट में यहां सब को root में तोड़े रहे तो हाँ इसलिए बच्चा क्योंकि यहां पे सब को root में यहां पे लिखे नहीं है, सवाल ही मेरा root में है इसलिए हम कुछ को root में तोड़ना पणा चले अब आगे बाद करते हैं तो यहां और यहां में क्या common है तो root 3 भी दोनों तरफ है और x x भी दोनों तरफ है तो यहां से हम लोग root 3x को बाहर ले लिए तो root 3x को जब बाहर करेंगे तो root 3 तो यह बाहर निकल गया तो a गो root 3 अंदर बचेगा और a गो x अंदर बचेगा फिर minus root 3 तो बाहर निकल गया x बाहर निकल गया तो अंदर में root 2 बचेगा और हम क्या बोले कि जो एक बार bracket में लिख दिया जाता है फिर bracket में लिखो तो ब्रैकेट में वही चीज़वा, रूट 3 x माइनस रूट 2 त्यारे बचों आप ये आपको समझना है, कि यहां पे तो लाना है हमें, रूट 3 गुना रूट 2 गुना एक्स, ये चीज़ लाना है, और आपको क्या है अभी, रूट 3 x ले, ये है, क्या घट रहा है, तो माइनस रूट 2 घट रहा है, माइनस ये वाला, और रूट 2 घट रहा था, अब आप चेक कर लिजे कि क्या मेरा सही है कि नहीं, तो माइनस प्लस, माइनस रूट 3 रूट 2 x, रूट 3 रूट 2 x, माइनस माइनस प्लस, रूट टू, रूट टू, रूट टू है, चलिए, यहां तक ठीक है, बराबर चिरो प्यारे बच्चों, जैसा कि हम लोग जानते हैं, गुनन खंड में आप सीखे होंगे कि जो दो चीजे, दो बारा ती है, उसको एक बार लिखना होता है और जो इसको दोनों को एक साथ, यानि रूट ट्री एक्स माइनस रूट टू, और यह वो लिखेंगे, रूट ट्री एक्स माइनस रूट टू, बराबर कितना? जिरो प्यारे बच्चों, अगर आप ऐसा कुछ देख पा रहे होंगे, तो यहां पर नजर आ रहा है, क्या नजर आ रहा है? तो कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है, अब हम लोग इतना तक करने के बाद, इसको दो पार्ट में लिखेंगे कौन-कौन सा पार्ट, तो एक पार्टी के बनेगा, एक बार यह पहला वाला गुनम खंड को 0 करेंगे, तो रूट 3X माइनस रूट 2 बराबर 0, और दूसरा वाला को भी करेंगे, तो रूट 3X माइनस रूट 2, जला प्राब्लम है कहीं पर है? रूट 3X माइनस रूट 2, तो यहां से अगर X का मेलू निकारना होगा, तो रूट 3X बराबर यह माइनस है, उधर जाएगा, तो क्या होगा पच्चे? रूट 2, इसलिए X का मान क्या आया? रूट 2 बटा में रूट 3, आया? अच्छा, इसका X का वेलू अगर निकालेंगे, तो क्या आया? रूट 3X बराबर उधर जाएगा, तो रूट 2, इसलिए X बराबर रूट 2 बटा रूट 3, तो हाँ, अब हम लोगों को दोनों को सेम सेम भैलू आ गया है, सेम सेम आंसर आ गया है, लेकिन इससे बिलकुल फर्क नहीं पड़ता है, कि आप इसके लिए क्या कर पा रहे हैं, या क्या नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए हम लोगों को भले आपको यह समझ में आ रहे हैं, लेकिन दूगों तो माना आया ला, कभी कभी सेम सेम भी आ सकता है, कभी कभी अलग-अलग भी आ सकता है, जैसे कि पिछले वाला कोश्टर में हम लोगों देख़ी एक्जामपल तो यह कोई प्राब्लम नहीं है कि सर हमलों का तो दोनों सेम से मागया तो कोई प्राब्लम नहीं है आना दीजिए उससे कोई दिक्कत नहीं है यानि कि आपको जो करना है दू गो मान निकाल के दिखाना है फिर लिखना पड़ेगा अतर शमी करन क्या था तो था 3X स्क्वार माइनस 2 रूट 6X पलस 2 बराबर 0 का हल कितना कितना तो रूट 2 बाई 3 रूट 3 तथा रूट 2 बटा रूट 3 है दू गो हल है यानि कि हर कोईश्चंस को आपको इसी तरीके से प्रयास करना है प्रैक्टिस करना है प्यारों बच्चों तो यही है गुननखंड भी थी यानि समसे पहले जो कोईश्चं को आपको जो करना है गुननखंड करने आना चाहिए अगर आप गुननखंड कर लिए तो आपके लिए जो एक्सरसाइज है बहुत सिंपल है तो कहने पेच्चों अब हम लोग आप हम जो है आपको आज के वक्स करने के लिए दे रहे हैं किसी बच्चू को अगर यह नहीं बनेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है जो कोश्टन हम देखेंगे कि बहुत सारे लोगों को नहीं बना है वही इसकों कोई सही नहीं बना पाया है तो वैसे कुश्टन को जरूर्व करेंगे हालंकि पहला का जितना भी all question है exercise 4.2 का पहला का only आपको solution करना है practice करना है तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि बहुत लोग गुनन घंड भी दी आता होगा उनको तो जरूर कर पाएंगे और फिर बना कर आप group में जरूर से जरूर send करेंगे तो इसी बात के साथ आज के class को end करते हैं फिर मिलते हैं अगले videos में अगले class में और फिर आगे के questions को देखेंगे